नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Arun Rao GkGs में आपका स्वागत है। आज भारत की नदियों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। प्रश्न एक, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? A Ganga, B Yamuna, C Godavari, D Narmada. उत्तर सी गोदावरी। प्रश्न दो, गंगा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? A Amarkantak, B Gangotri, C Triveni, D Haridwar. उत्तर बी गंगोत्री। प्रश्न तीन, नर्मदा नदी किस दिशा में बहती है? ए पूर्व से पश्चिम, बी पश्चिम से पूर्व, सी उत्तर से दक्षिण, डी दक्षिण से उत्तर। उत्तर ए पूर्व से पश्चिम। प्रश्न चार, कृष्णा नदी का स्रोत कहाँ है? A Mahabaleshwar, B Amarkantak, C Trimbakeshwar, D Satara. उत्तर ए महाबलेश्वर। प्रश्न पाँच, ताप्ती नदी किस सागर में मिलती है? ए अरब सागर, बी बंगाल की खाड़ी, सी कच्छ का रण, डी हिंद महासागर। उत्तर ए अरब सागर। प्रश्न छह, कौन सी नदी सौ नदियों की नदी के नाम से जानी जाती है? A Ganga, B Yamuna, C Brahmaputra, D Kaveri. उत्तर सी ब्रह्मपुत्र। प्रश्न सात, कौन सी नदी डाकिन गंगा के नाम से प्रसिद्ध है? A Godavari, B Kaveri, C Yamuna, D Krishna. उत्तर ए गोदावरी। प्रश्न आठ, चंबल नदी किस नदी की सहायक नदी है? A Ganga, B Yamuna, C Brahmaputra, D Narmada.
उत्तर बी यमुना। प्रश्न नौ, गंगा और यमुना नदी का संगम किस शहर में होता है? A Varanasi, B Allahabad Prayagraj, C Patna, D Haridwar. Uttar B Allahabad Prayagraj. प्रश्न दस, कौन सी नदी दक्षिण भारत की जीवन रेखा मानी जाती है? A Godavari, B Krishna, C Kaveri, D Mahanadi. उत्तर सी कावेरी। प्रश्न ग्यारह, किस नदी को बिहार की शोक कहा जाता है? A Ganga, B Yamuna, C Kosi, D Saraswati. उत्तर सी कोसी। प्रश्न बारह, सतलज नदी किस नदी की सहायक नदी है? A Yamuna, B Sindhu, C Ganga, D Brahmaputra. उत्तर बी सिंधु। प्रश्न तेरह, ताप्ती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? ए सतपुड़ा पर्वत, बी अमरकंटक, सी महाबलेश्वर, डी अरावली पर्वत। उत्तर ए सतपुड़ा पर्वत। प्रश्न चौदह, गंगा नदी का प्रवाह किस दिशा में है? ए उत्तर से दक्षिण, बी पश्चिम से पूर्व, सी पूर्व से पश्चिम, डी दक्षिण से उत्तर। उत्तर बी पश्चिम से पूर्व। प्रश्न पंद्रह, कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरती है? A Ganga, B Brahmaputra, C Godavari, D Narmada. अगर आप अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। उत्तर डी नर्मदा। प्रश्न सोलह, कावेरी नदी का स्रोत किस राज्य में स्थित है? A Tamil Nadu, B Kerala, C Karnataka, D Andhra Pradesh. उत्तर सी कर्नाटक। प्रश्न सत्रह, ब्रह्मपुत्र नदी भारत के किस राज्य में प्रवेश करती है? A Paschim Bengal, B Assam, C Arunachal Pradesh, D Meghalaya.
उत्तर सी अरुणाचल प्रदेश। प्रश्न 18, कौन सी नदी राजस्थान में बहने वाली एकमात्र प्रमुख नदी है? A Chambal, B Luni, C Betwa, D Sabarmati. उत्तर बी लूनी। प्रश्न 19, गंगा नदी किस देश में प्रवेश करने के बाद पद्मा नाम से जानी जाती है? A Nepal, B Bhutan, C Bangladesh, D Myanmar. उत्तर सी बांग्लादेश। प्रश्न 20, कृष्णा नदी किन दो राज्यों के बीच जल विवाद का कारण है? ए महाराष्ट्र और गुजरात, बी कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, सी उत्तर प्रदेश और बिहार, डी पंजाब और हरियाणा। उत्तर बी कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। वीडियो पसंद आए हो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।